नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं knowledge gate यूट्यूब चैनल के ऊपर। अभी बात कर रहे हैं इस प्लेलिस्ट में Software Engineering की, और इस वीडियो में बात करूंगा coupling की। Coupling का जो पूरा स्पेक्ट्रम है इसमें बहुत कंफ्यूजन है, data coupling, stem coupling, control, external, common content. एक एक को real life example, basic understanding के साथ समझेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, कॉम्पिटेटिव एग्जाम से, university exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बहुत कम टाइम में कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा। तो coupling क्या है ये तो हम पहले समझ चुके हैं लास्ट वीडियो के अंदर, फिर भी जल्दी से याद दिलाता हूँ। बहुत सारे मॉड्यूल्स होंगे और जाहिर सी बात है जब वो एक दूसरे के साथ मिलकर ऐसा सिंगल यूनिट बिहेव कर रहे होंगे तो आपस में एक डिपेंडेंसी होगा। एक मॉड्यूल का दूसरे मॉड्यूल में, एक सॉफ्टवेयर के अंदर चार मॉड्यूल है मान लीजिए, तो एक मॉड्यूल का दूसरे मॉड्यूल पे जो डिपेंडेंस है उस डिपेंडेंसी को हम coupling कह रहे हैं। इट इज ऑलवेज डिजायरेबल कि coupling कम से कम हो, क्योंकि डिपेंडेंसी ज्यादा होगी, ऑपरेशनल कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, एरर होने के चांसेस ज्यादा होंगे, कोड करना मुश्किल होगा, डिकोड करना मुश्किल होगा, समझना मुश्किल होगा, लिखना मुश्किल होगा, बहुत समस्याएं हैं। तो डिपेंडेंसी जितनी कम उतनी अच्छा। यहाँ एक बात मैं क्लियर कर दूं, मैं ये नहीं कह रहा डिपेंडेंसी होनी नहीं चाहिए। अभी दो मॉड्यूल आपस में बात ही नहीं करेंगे तो फिर काम कैसे होगा। डिपेंडेंसी हो, बातचीत हो, लेकिन बड़े क्लियर कट ट्रांसपेरेंट तरीके से हो। इस आइडिया को हमें यहाँ पे इंश्योर करना है। तो जैसे इस डायग्राम में दिखाया गया है, इधर तो कोई डिपेंडेंसी कोई coupling ही नहीं है, यहाँ पर है, बट जैसा आप देख रहे हैं एज रिप्रेजेंट्स अ डिपेंडेंसी, रिलेटिवली कम है, you know जैसा बोलते हैं लूजली कपल्ड है, and this is you know very high coupling because बहुत सारी डिपेंडेंसी है। अब इस सिस्टम में मान लीजिए मॉड्यूल वन है, अगर इसमें थोड़ा भी चेंज किया ना तो हो सकता है पूरा ऑपरेशन ही बर्बाद हो जाए, because पता नहीं वो फीचर कितने मॉड्यूल यूज कर रहे हो, क्या डिपेंडेंसी हो, बहुत सारी चीजें। तो यहाँ पर मैं ये पूरा स्पेक्ट्रम फॉलो करूंगा। याद रखिएगा डेटा डिपेंडेंसी जो है वो सबसे वीक लेवल ऑफ coupling है, इसलिए सबसे ज्यादा डिजायरेबल है। हमें क्या चाहिए? हमें coupling ज्यादा चाहिए कि कम चाहिए? हमें coupling कम चाहिए। तो डेटा coupling हमें सबसे अच्छा लगता है, और ऐसे ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे। जो वर्स्ट फॉर्म ऑफ coupling है, यहाँ देखिए लिखा है बेस्ट, ये नीचे लिखा है वर्स्ट। जो वर्स्ट फॉर्म ऑफ coupling है this is known as content coupling. तो ये तो अवॉइड ही करनी है कि इस तरह का सिनेरियो हो। यस, तो I go one by one. तो हम बेस्ट से वर्स्ट की तरफ जा रहे हैं, हम लेस coupling से हाई coupling की तरफ जा रहे हैं। हमें लो coupling अच्छा लगता है, हाई coupling खराब लगता है। दस में से सात बार तो यही क्वेश्चन पूछ लेते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, क्या चाहिए, coupling हाई चाहिए कि coupling लो चाहिए? सर coupling लो चाहिए। तो let me go to the first point known as data coupling. साधारण भाषा में आपसे बोलूं, what is data coupling? जब एक मॉड्यूल दूसरे मॉड्यूल से कम्युनिकेट करे just by passing of data, data को पास करके, इसको बोलते हैं डेटा coupling. इससे साधारण तरीका हो नहीं सकता। मैं दोबारा याद दिला रहा हूं, मैं ये नहीं चाह रहा कि coupling हो ना, दो मॉड्यूल आपस में बात ही ना करें, वरना you know unite करके ऐसे सिंगल सॉफ्टवेयर कैसे बिहेव करेंगे। तो बातचीत हो लेकिन डेटा की तरह से हो, डेटा के फैक्ट से हो, डेटा के थ्रू हो। जब डेटा के थ्रू बातचीत होगी आपस में कोई डिपेंडेंसी नहीं रहेगी। उदाहरण के लिए एक एग्जाम्पल देता हूं छोटा सा। मान लीजिए मॉड्यूल वन आया, मॉड्यूल टू आया मॉड्यूल एम वन के पास आ, कि यार मेरे को पचास रुपए चाहिए फॉर एग्जाम्पल। इसने कहा ठीक है, एम वन ने पचास रुपए सीधे डायरेक्ट हाथ में देके इसको दे दिए, ठीक है। एक दिन के बाद अगर मॉड्यूल एम वन का इंटरनेट बैंकिंग क्रैश हो गया या एसएमएस बैंकिंग क्रैश हो गया, मोबाइल फोन में कुछ गड़बड़ हो गई, उसका बैंक लॉकर टूट गया, उसकी चाबी खो गई थी, किसी ने पैसे निकाल लिए, इस बात का एम टू से कोई लेना देना है? एम टू कहेगा भाई मेरे को क्यों पूछ रहा है यार तू, तूने मेरे को पचास रुपए दिए, मेरे पास तेरा कोई आईडी, पासवर्ड, तिजोरी की चाबी कुछ भी तो नहीं था। हाँ तेरे मेरे बीच में डिपेंडेंसी है पचास रुपए की, लेकिन मेरे को तेरी किसी इंटरनल इंफॉर्मेशन, इंटरनल आर्किटेक्चर के बारे में कुछ नहीं पता। तो देख हमारा जो रिलेशनशिप है कितना क्लियर है, कितना साफ है, तेरे को दिक्कत है पचास रुपए वापस पकड़। बात समझ आई? तो जब मैं प्योरली डेटा को यूज करके कम्युनिकेट करता हूँ, मैंने आपको एक वैल्यू पास करी। अब मान लीजिए कैलकुलेटर है, इसने इसको दो वैल्यू पास करी ए और बी की, और एम टू ने ए प्लस बी की वैल्यू पास करके वापस कर दिया सम करके। तो अब एम वन का जो इंटरनल सिस्टम है, कैसे स्कैन कर रहा है, कहाँ स्टोर कर रहा है, एम टू को उससे क्या लेना देना है, है ना। तो this is the least coupling, या सबसे बोल सकते हैं lowest form of coupling possible, and because of which it is the most desirable one. अगला केस आ जाता है स्टैम्प coupling. वही वाला एग्जांपल ले लीजिए। यहां पर क्या है, दोस्ती पक्की थी, एम टू ने कहा पचास रुपए दे, कह रहे यार पर्स रखा है ले ले, कह रहे नहीं नहीं भाई दे दे, पचास ही चाहिए दे दे, कह रहे पर्स रखा है ना ले ले। और फिर उसमें से पाँच सौ रुपए कम हो गए, एम टू एम वन को याद नहीं कहीं और खर्च किए थे, बट अब शक किस पे जाएगा, एम टू पे जाएगा, यार उसी ने निकाले होंगे, पता उसको मैंने पर्स दिया था अपना। तो फॉर एग्जाम्पल होता है ना call by value call by reference. तो मान लो मैं कोई डेटा ना पास करके मैं उसका एड्रेस पास कर दूं, अब मेरी मेमोरी लोकेशन का एक्सेस तो एम टू के पास भी है ना, कल को कोई गड़बड़ होगी, कोई एरर आएगा, कोई फेलियर होगा, तो बताओ डिपेंडेंसी ज्यादा है कि कम है? ज्यादा है। जो बाद में टेस्टर होगा उसे M1 के साथ साथ M2 को भी अच्छे से चेक करना पड़ेगा, बिकॉज अगर डेटा करप्ट हो रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई माल फंक्शन हो रहा है, तो इसका एड्रेस तो यार M2 के पास भी है, उस चीज पे ध्यान रखना पड़ेगा। यस, आई होप ये पूरी बात आप समझ पा रहे हैं। So this is very very important. तो स्टैम्प coupling के अंदर हम डेटा पास करते हैं कि एड्रेस पास करते हैं? सो स्टैम्प coupling के अंदर सर हम डेटा नहीं, हम एड्रेस पास करते हैं, और पूरा का पूरा जो अंडरस्टैंडिंग है, पूरा का पूरा जो आइडिया है, वो पूरा आइडिया यहाँ पर जा रहा होता है, जो थोड़ा सा ज्यादा level of dependency. I think ये बात अभी आप समझ पा रहे होंगे। Going further, control coupling. Computer architecture में आपने कई बार देखा होगा फ्लैग्स वगैरह का यूज करके क्या एक मॉड्यूल दूसरे मॉड्यूल की फंक्शनैलिटी कंट्रोल कर सकता है? हाँ हो सकता है। मान लीजिए प्रोड्यूसर है या कंज्यूमर है, प्रोड्यूसर बार बार Operating System पढ़ते हैं, प्रोड्यूसर बार बार आर्टिकल प्रोड्यूस करते जा रहा है, कंज्यूमर कंज्यूम ही नहीं कर रहा है। एक लेवल के बाद प्रोड्यूसर को रुकना पड़ेगा। कहने को तो ये दोनों इंडिपेंडेंट है, लेकिन अगर कंज्यूमर कंज्यूम ही नहीं कर रहा तो एक बॉटल नेक है, उसके बाद तो मैं जाके वेट करूंगा ही करूंगा। तो जहां पर एक्सटर्नल रीजन की वजह से दो मॉड्यूल आपस में डिपेंडेंट हो, एक मॉड्यूल की फंक्शनैलिटी दूसरी मॉड्यूल इनडायरेक्टली कंट्रोल करे, that is known as control coupling. और एग्जांपल देख सकते हैं, रेलवेज है, सिग्नल है मान लीजिए, तो सिग्नल सिस्टम अलग है, ट्रेन अलग है, बट क्या दोनों मॉड्यूल का डिपेंडेंस है? हाँ, जब तक सिग्नल ग्रीन नहीं होगा तब तक ट्रेन आगे नहीं बढ़ सकती। तो अब सिग्नल जो है वो एक मॉड्यूल है, पूरा सिग्नल सिस्टम, ड्राइवर के पास अपना मॉड्यूल है, बट दोनों के बीच में बड़ी सीवियर लेवल ऑफ डिपेंडेंसी है। Yes, so this kind of dependency is known as control coupling. आगे बढ़ते हैं, एक्सटर्नल coupling. ये क्या रीजन है? देखिए अभी तक जो तीन टाइप हमने बात की ना, आ, पहले डेटा की, देन स्टेम की, देन कंट्रोल की, वहां पर coupling डिजाइन थी। कभी कभी चीजें डिजाइन नहीं होती, हम चाहते नहीं ऐसा हो, बट फिर भी डिपेंडेंसी हो जाती है। अब मान लीजिए एक सॉफ्टवेयर है, एक कंप्यूटर है, जिसके अंदर दो लोग एक साथ सीपीयू को एक्सेस करना चाहते हैं, बताइए कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, सीपीयू तो एक है। हार्डवेयर लेवल ऑफ डिपेंडेंसी सोचिए, मान लीजिए मेन मेमोरी है, डेटा बस ही है, पाइपलाइनिंग में हम पढ़ते हैं, अलग अलग मॉड्यूल से काम भी करना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि अभी एक मेमोरी को एक्सेस कर रहा है, रीड कर रहा है, दूसरा राइट नहीं कर सकता, सिस्टम बस एक है, मेमोरी एक है। रोड का रेलवे वाला एग्जाम्पल ले लो, दो स्टेशन है S1 और S2, दोनों ट्रेन के बाद ग्रीन सिग्नल है, लेकिन ट्रैक सिंगल है। अब बताओ एक बार में दो ट्रेन चली जाएंगी क्या? अब लड़ाई you know driver की और सिग्नल की नहीं है, लड़ाई इस ट्रैक की है, रिसोर्स लिमिटेड है, ट्रैफिक प्रॉब्लम, रोड एक है, जाने वाले ज्यादा है, आप जाना चाहते हो, जिसके पास जा रहे हो वो भी बुलाना चाह रही है, कोई दिक्कत नहीं, बट फिर भी नहीं पहुंच पा रहे क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज्यादा है। तो इस तरह की डिपेंडेंसी किसमें आएगी? एक्सटर्नल coupling में, जब किसी एक्सटर्नल रीजन की वजह से दो मॉड्यूल एक दूसरे पे काइंड ऑफ डिपेंडेंट हो जाए। Yes, go further. Next called content common coupling. Common coupling जहां पे हम शेयर डेटा पे काम करते हैं। अगेन Operating System में इस तरह के बहुत सारे आइडियाज हमने पढ़े हैं। तो जब भी शेयर डेटा है, प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के इशू होते हैं, एक अंदर गया, सही ऑर्डर से फॉलो नहीं किया, सिस्टम में डेडलॉक लग गया, तो एक मॉड्यूल का दूसरे मॉड्यूल पे डिपेंडेंसी है because of the common data involve. तो ये भी बड़ा सीवियर लेवल ऑफ डिपेंडेंसी हो सकता है कि दोनों के पास सेम ही एड्रेस है, सेम ही एक्सेस है। तो इस तरह के ग्लोबल डेटा की वजह से जो डिपेंडेंसी है उसको हम क्या बोलते हैं? कॉमन coupling बोलते हैं। गोइंग फर्दर कंटेंट, <laughs> ये तो यार वर्स्ट क्लास ऑफ coupling है। इसका मतलब क्या है? ऐसा समझो, मान लीजिए कार है, ठीक है, कार को एक मैं यूनिट मान लेता हूँ, जैसा कार, और उसी के अंदर इंजन है। सर इंजन तो कार ही है, नहीं इंजन को निकाल के बाहर रख सकता हूँ, दूसरा इंजन अंदर रख सकता हूँ। अगर मैं इस तरह से विजुअलाइज करूं कि कार एक मॉड्यूल है M1 और इंजन दूसरा मॉड्यूल है M2, इन दोनों में डिपेंडेंसी है क्या? बहुत high level of dependency. Engine is the subset of the car.
बिना इंजन के कार कैसे चलेगी? This is called content coupling. पढ़ो क्या लिखा है, when one module is the part और the context of another module then it is called content coupling and it is the worst form of coupling. सबसे खराब coupling ये है कि इस तरह का आप सिस्टम डिजाइन करें जहां पर एक मॉड्यूल दूसरे का सबसेट है, तो अब तो ये डिपेंडेंसी हो ही गई, बिना M2 के M1 कुछ कर ही नहीं पाएगा, बिना M1 के M2 के एग्जिस्टेंस का कोई मतलब नहीं है। तो ये हमारी छह टाइप है, मेरे ख्याल से आपको कंफ्यूजन होगा नहीं। और जो क्वेश्चन ज्यादातर तो यही पूछेंगे, बताओ सबसे अच्छी coupling कौन सी है, लो coupling. सबसे खराब coupling कौन है, हाई coupling. पूरा स्पेक्ट्रम बता दो, data, stamp, control, external, common, content. तो I hope ये पूरा पैटर्न आपको ध्यान रहेगा। बट जैसे मैंने पहले भी बोला था, coupling में और कोहिजन में ज्यादा मुश्किल प्रॉब्लम कौन सी है, कोहिजन। तो कोहिजन क्या है, वो कैसे काम करता है, उसकी क्या अंडरस्टैंडिंग, उसका पूरा स्पेक्ट्रम है, नेक्स्ट वीडियो में उस पर बात करता हूँ। यहाँ तक आए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कमेंट करिए, जो भी फीडबैक है बताइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारा साथ देते रहिए। हमारा काम सर उसी से चलेगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो GATE कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।